मुझे ये देखकर बहुत ही अच्छा लगता है जब लोग अपना म्यूचुअल फंड का Portfolio मुझे रिव्यू करने के लिए कमेंट करते हैं या मेल पर भेजते हैं, और साथ ही जब उनका objective यानी कि गोल जो होता है वो लॉन्ग टर्म का होता है और कहीं ना कहीं से जानकारी एकत्रित करके वो एक ठीक ठाक म्यूचुअल फंड सेलेक्ट करने में भी कामयाब हो जाते हैं। तो नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है चैनल में। आज की इस वीडियो में फिर एक व्यूअर ने हमें भेजा है अपना म्यूचुअल फंड का Portfolio, तो उसको रिव्यू करेंगे और उससे क्या क्या आपको सीखने को मिलेगा ये आप कमेंट करके बताइए और क्या क्या इसमें चेंजेस हो सकते हैं ये भी बताएंगे। प्लस इनको कितना वैल्यू जो है मिलेगी अपने म्यूचुअल फंड में निवेश करने के साथ साथ जो इनका objective है। तो स्क्रीन पर देखिए, इन्होंने जो म्यूचुअल फंड ले रखे हैं अपने Portfolio में, एक तो इनका एस बी आई स्मॉल कैप है जिसमें कि पंद्रह सौ रुपए का investment ये महीने का कर रहे हैं। उसी के साथ रोबेको स्मॉल कैप हजार रुपए का investment जा रहा है, क्वांट स्मॉल कैप में इनका जो है पंद्रह सौ का investment जा रहा है, टाटा स्मॉल कैप में भी पंद्रह सौ रुपए का investment ये एज ए एस आई पी कर रहे हैं। इसके बाद क्वांट टैक्स प्लान भी इन्होंने ले रखा है जिसमें कि पाँच सौ रुपए की एस आई पी इन्होंने कर रखी है। अब इन्होंने बोला है कि स्मॉल कैप 45%, मिड कैप 45%, लार्ज कैप 10%। लेकिन मैं समझ नहीं पा रहा हूं कि मुझसे सजेशन चाह रहे हैं कि forty forty five percent plus ten percent करना है इनको या फिर ये ऐसे कर रहे हैं। तो अभी तो यदि आपकी नॉलेज के लिए बताऊं तो यहां पर आपका मैक्सिमम investment स्मॉल कैप के अंदर ही जा रहा है और लार्ज कैप के अंदर आप कोई भी investment नहीं कर रहे हो। तो यहाँ पर मिड कैप के अंदर भी आपका कोई भी investment नहीं है, मिड कैप और लार्ज कैप में नहीं है। आपका स्मॉल कैप प्लस एक टैक्स प्लान आपने ले रखा है। आपका टेन्योर 25 साल का है, ये बहुत अच्छी बात है। 25 साल का टेन्योर यदि है किसी का तो इससे बेहतरीन कोई विकल्प आपके पास हो ही नहीं सकता है। जैसे मैंने आपको पहले बताया पिछली वीडियोस में portfolio review में, या फिर आप अपना Portfolio कैसे खुद से जो है उसको मैनेज कर सकते हो, बिल्ड कर सकते हो। तो यहाँ पर एक वीडियो बहुत अच्छे तरीके से जिसको कि लोगों का प्यार मिला है आप लोगों का, उससे आप समझ सकते हो कि एक आपका जो आइडियल Portfolio म्यूचुअल फंड का होता है वो कैसा होना चाहिए। तो इस वीडियो को जाकर देखिए, आपको सारी चीजें समझ में आ जाएंगी। ठीक है, अब इनका Portfolio पहले तो हम देखेंगे कि उसकी बेसिक डिटेल कि इनके जो फंड हैं वो कैसा अभी तक परफॉर्म कर रहे हैं, क्योंकि 5 साल का 10 साल का CAGR जब हम लोग जानेंगे तभी हम आगे 25 साल का जो है वो फ्यूचरिस्टिक जो ग्रोथ का कैलकुलेशन कर सकते हैं। चलिए देख लेते हैं कि इनके फंडों ने अभी तक कैसा परफॉर्म किया है, एक्सपेंस ratio क्या है और आगे किस तरह की इनके फंड से जो है परफॉर्मेंस की उम्मीद हम लोग लगा सकते हैं। जैसा कि आपको स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है, यहां पर एक्सपेंस ratio तो आप जो पढ़ सकते हो, 5 साल का CAGR जो वो भी आप चेक कर सकते हो। यहां पर जो फंड 10 साल नहीं पूरे कर पाए उनका मैं CAGR आपको बताता हूं। टाटा स्मॉल कैप 4 साल अभी तक फंड को हुए हैं, 4 साल में लगभग 26.12% से ग्रो किया है यहाँ पर, यानी कि CAGR से रिटर्न बनाकर दिए हैं। इसके बाद एसबीआई स्मॉल कैप 10 साल हो चुके हैं, यहाँ पर लगभग 26% की जो है CAGR है 10 साल का। और हाँ, जब मैं CAGR आपके साथ साझा करता हूँ 10 साल का, लास्ट में जो आपको दिखता है वो मेरी वीडियोज में लगभग आधा एक परसेंट आपको चेंज होते हुए दिखाई दे सकता है, क्योंकि मैं जब वीडियो बनाता हूं वहीं से कैलकुलेशन होती है। तो 10 साल यानी कि रोज का अपडेट होता है, रोज चेंज होता रहता है, एक आधा परसेंट चेंज हो सकता है, उसको जो है कंसीडर करके चलें कि यहां पर यदि आधा एक परसेंट मैंने जो आपको मेंशन किया है CAGR उसमें यदि कोई चेंजेस है तो उसको इग्नोर करें या फिर उसको ऐसे करके आप देख सकते हैं कि यहां पर चेंज होता रहता है। ठीक है, क्वांट स्मॉल कैप यहां पर इसको भी 10 साल हो चुके हैं, 16.05% का 10 साल का CAGR है। रोबेको स्मॉल कैप जो है इनका चार साल हो चुके हैं फंड को 25.96 परसेंट ऑलमोस्ट 26 परसेंट चार साल में CAGR दिया है। तो इसी के बेस पर हम आगे जो 25 साल में इनका investment करने का है क्राइटेरिया, उस पर कैलकुलेशन लगाएंगे। क्वांट टैक्स प्लान जो है इनका यहाँ पर 23.11 परसेंट का यहाँ पर इनका पाँच साल का CAGR है और बाईस दशमलव तैंतीस यानी 22.33 परसेंट का CAGR दस सालों का है। तो काफ़ी अच्छा CAGR है, ठीक ठाक है ये भी टैक्स प्लान के लिए। ELSS यानी कि इक्विटी लिंक सेविंग स्कीम जो होती है, ये वाले Mutual Fund, इस पर मैंने पहले वीडियो साझा की थी। यदि आपको डिटेल चाहिए और टॉप ELSS फंड चाहिए, क्योंकि ये पीपीएफ प्लस आपका यूलिप या फिर इंश्योरेंस सारे ऑप्शन से एक बेहतरीन विकल्प हो सकता है। आपको टैक्स बचाने के साथ साथ एक अच्छा खासा वेल्थ भी क्रिएट करके दे सकते हैं जो ELSS वाले Mutual Fund होते हैं। अब इनका एवरेज CAGR निकालने के लिए क्या करेंगे, पहले तो हमने जो इनका हाईएस्ट CAGR का रिटर्न है, रेट ऑफ रिटर्न है CAGR से 10 साल का है तो वहां पर 10 साल का लेंगे, लेकिन उसमें से एटलीस्ट 2% आप कम कर दोगे, क्योंकि हम एक्सपेक्टेड रखते हैं कि हाँ इससे कम मिलेगा, ठीक है, इट इज ओके, ज्यादा मिलेगा बहुत ही बढ़िया, उससे तो बढ़िया कुछ है ही नहीं, लेकिन हम मानकर चलते हैं कि 2% मैं कम कर लेता हूं। और स्मॉल कैप में यदि आप लॉन्ग टर्म के लिए इन्वेस्टेड रहते हो, क्योंकि यही ग्रोथ कंपनीज हैं, तो इनमें आगे आपको बहुत बेहतरीन वाली ग्रोथ मिलने की संभावनाएं बहुत ज़्यादा बढ़ जाती हैं। इसीलिए स्मॉल कैप आपको हमेशा जो है लंबे समय में अच्छा परफॉर्म करके देते हैं। तो यहाँ पर यदि बात करते हैं तो इनका investment अमाउंट जो टोटल जा रहा है सारे फंड्स के अंदर मिलाकर छह हज़ार रुपए की मंथली SIP ये कर रहे हैं। तो यहाँ पर यदि एवरेज बताऊं, टाटा स्मॉल कैप का मैंने जो अगले 25 साल के लिए लगाया 22% से CAGR से रिटर्न दे देगा, इतनी एक्सपेक्टेड उम्मीद है। वो स्मॉल कैप से इतनी उम्मीद आप आसानी से रख सकते हो, इससे ज़्यादा भी आपको बनाकर दे सकता है। एसबीआई स्मॉल कैप का तो 10 साल का ट्रैक रिकॉर्ड हमारे पास है, लगभग 26% का यहाँ पर रिटर्न दे चुका है, तो 24% का यहाँ पर मैंने कैलकुलेट किया है। और रोबेको स्मॉल कैप इसका भी 22% का, क्वांट स्मॉल कैप इसका 14% का मैंने लगाया यहाँ पर। क्वांट टैक्स प्लान का 21% का है, तो एवरेज जो इनका CAGR निकल कर आता है वो आता है 20.60% का। तो 20.60% से यदि SIP का कैलकुलेशन आप नेक्स्ट 25 इयर्स के लिए करते हो तो यहाँ पर इनका जो इनकी पॉकेट से अमाउंट जाता है छह हज़ार रुपये महीने के SIP से, वो जाता है 18 लाख रुपया 25 साल के अंदर। देखिए 25 साल के अंदर 18 लाख रुपया एज एन investment आपने अपनी पॉकेट से डाल दिया है, आपको पता भी नहीं लगेगा। तो यही होता है SIP का जादू, ठीक है। और यहां पर आपको एस्टिमेटेड रिटर्न कितना मिलेगा आप सोच सकते हो? आप नहीं सोच सकते हो। पांच दशमलव पैंसठ करोड़ यानी कि साढ़े पांच करोड़ से भी ज्यादा का आपका एस्टिमेटेड रिटर्न इस 18 लाख रुपए के अमाउंट पर 25 साल में हो जाएगा। और यदि आपका investment प्लस रिटर्न मिला दूं तो यहां पर टोटल वैल्यू आपको मिल रही है 5.83 करोड़, लगभग पांच करोड़ तिरासी लाख रुपए आपको मिलने वाले हैं यहां पर। तो पांच करोड़ की वैल्यू हो गई, पांच करोड़ कम होता है, पांच करोड़ मिल जाए किसी को तो सड़क पे लेट जाएंगे लोग, यानी कि उनकी मेंटल स्थिति कैसी होगी, बहुत ज्यादा एक सोच कर देखिए आप।
लोगों के पास जब करोड़ रुपए आता है ना तो ये सोचने में थोड़ा हाँ लगता है कि इज इट ट्रू, मतलब ऐसा हो सकता है? बिल्कुल हो सकता है। लोगों के साथ पहले हो चुका है और जो लोग पिछले चार पाँच साल से भी इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं म्यूचुअल फंड में, अच्छे म्यूचुअल फंड में, उन्होंने अब तक ये फील कर लिया होगा कि हाँ लॉन्ग रन में म्यूचुअल फंड से एक अच्छी खासी वेल्थ क्रिएट की जा सकती है। और इस पाँच करोड़ की वैल्यू अगले पच्चीस साल बाद पाँच करोड़ तो रहेगी नहीं, अब वो कितनी कम हो जाएगी उस पर चैनल पर एक सेपरेटेड वीडियो अपलोडेड है, वहां पर जाकर अपने पैसे की आप future value निकाल सकते हो कि पंद्रह साल, बीस साल, पच्चीस साल बाद आज के एक लाख या आज के एक करोड़ की वैल्यू बीस पच्चीस साल बाद कितनी रह जाएगी। तो all the best for your this starting your investment, please keep continue. और जो बाकी लोग वीडियो देख रहे हैं अभी तक इन्वेस्टमेंट स्टार्ट नहीं कर पाए, उनसे यही बोलूंगा जल्दी से जल्दी आप इन्वेस्टमेंट स्टार्ट कीजिए। और एसआईपी का रूट जो है वो सबसे ईजीएस्ट और सबसे बेस्ट रूट है आपको इन्वेस्टमेंट की दुनिया में प्रवेश दिलाने के लिए। जब आप एसआईपी स्टार्ट कर दोगे, आपका माइंड जो है ना, जो नैरोनेस है वो ओपन होगी, ब्रॉड माइंडेड आप थिंकिंग कर पाओगे, वहां से आप नए नए इन्वेस्टमेंट के जरिए ढूंढ पाओगे। और ये आपके अंदर एक ऐसी हैबिट डेवलप करेगा जिससे कि आपके अंदर एक डिसिप्लिन आएगा, आपके अंदर पैसा बचाने की एक जो डिसिप्लिन हैबिट डेवलप होगी। आप सोचोगे कि यार मैंने इतनी एसआईपी करी है हज़ार रुपए की और इसमें तो अच्छा खासा रिटर्न दिखाई दे रहा है, तो क्यों ना मैं इसको हज़ार से पंद्रह सौ, दो हज़ार, तीन हज़ार कर दूं। तो यही होता है एक स्टेप बाय स्टेप आगे बढ़ने का रास्ता। ओवरऑल आपका पोर्टफोलियो बहुत शानदार है, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन यहाँ पर एक थोड़ी सी कमी मुझे लग रही है कि आपने स्मॉल कैप कैटेगरी के चार फंड सेलेक्ट किए हैं, तो वहां पर एक कैटेगरी के चार फंड सेलेक्ट करने का कोई मतलब बनता नहीं है। यहां पर टॉप टू या टॉप थ्री फंड्स को आप सेलेक्ट कर सकते हो, वैसे तो दो ही बहुत हैं, क्योंकि यहां पर पोर्टफोलियो ओवरलैपिंग हो जाती है। पोर्टफोलियो ओवरलैपिंग से मतलब क्या है कि यहां पर सेम स्टॉक इसी म्यूचुअल फंड के अंदर होंगे, लगभग सेम उसी के अंदर होंगे, सारे नहीं होंगे। यदि फिफ्टी परसेंट भी आपकी ओवरलैपिंग हो रही है तो वहां पर दूसरा फंड मुझे सेलेक्ट करने के लिए कोई फायदा बनता नहीं, कोई बेनिफिट दिखाई नहीं देता है। यदि आपने अलग-अलग टाइम पर किए तो उसके लिए डिफरेंट रीजन हो सकता है, लेकिन यदि आपने एक ही साथ अलग-अलग म्यूचुअल फंड में निवेश किया है तो यहाँ पर कोई इस तरह का लॉजिक बनता नहीं है। तो आगे यदि आप इन्वेस्टमेंट करना चाहो तो सोच समझ कर कीजिए, और यदि इसी को भी आप पच्चीस साल कंटिन्यू कर लेते हो तो एक अच्छा खासा वेल्थ आप क्रिएट कर लोगे। उम्मीद है आपके जो गोल हैं, जो objective है वो पूरे होंगे और आपके लिए बहुत बहुत शुभकामनाएं। Thank you so much for sending your portfolio. Please keep watching investment ka funda. जय हिंद, जय भारत, नमस्कार।